हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। पूरा दिन निकलने के बाद शाम को टाइम आता है चाय का, फिर चाय के साथ अगर कुछ मिले ना तो ऐसा हो नहीं सकता कि काम कुछ चल जाए, क्योंकि भूख बहुत ज़ोरों की लगी होती है। तो भूख का जुगाड़ मैंने ऐसे किया है कि हमारे घर में रखे थे सफ़ेद वाले मटर, मैंने इनको भिगो दिया था। पूरी रात भीग चुके हैं बहुत अच्छे से और इन्हें मैंने धुल के साफ़ कर लिया है। और ये ऐसा नाश्ता बनने वाला है कि इसमें हमें मटर को ना अच्छे से मटर को जो है कपड़े से अच्छे से हम पोंछ लेंगे कॉटन के कपड़े से। इन्हें हमें उबालना नहीं है, ना इन्हें हमें उबालना है, ना तलना है, कुछ नहीं करना। चलिए कुछ अलग सा ही करते हैं। ये मैंने भारी तले वाली कढ़ाई रख दी है प्री हीट होने के लिए। जब कढ़ाई मेरे अच्छे से गर्म हो जाएगी तब जो मेरे मटर थे जिसका मैंने एक्स्ट्रा पानी पोंछ लिया था, बस उसी कढ़ाई में हम डाल देंगे और अच्छे से चला लेंगे। मैंने कुछ भी इसमें नहीं डाला, ऑयल पानी कुछ नहीं डाला, बस ऐसे ही मटर को डाल दिया है। अच्छे से चलाने के बाद इससे क्या होगा कि ना जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है। जब मटर को अच्छे से चला देंगे उसके बाद इसे हम कम से कम पंद्रह मिनट ढक के पकाएँगे। और ये देखिए मेरे मटर लगभग भुनने लगे हैं और इनका जो स्वाद बाहर वाले भैया लोग बेचते हैं बिल्कुल वैसा ही होता। अगर आप आ, आपके घर में रेत वगैरह हो तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन फिर क्या होता है जब रेत चिपकने लगती है तो इससे अच्छा कि आप ऐसे भी भून सकते हैं। और पंद्रह से बीस मिनट लगता है अगर आप ऐसे भूनते हैं और बहुत ही अच्छे से मटर पक जाते हैं। और जब मैंने कढ़ाई को खोला, देखिए ये कढ़ाई में हल्का फुल्का लगे थे बट जले नहीं थे और बहुत अच्छे से बिल्कुल सॉफ्ट से मटर पक चुके थे। और हमारे घर में तो ये मटर सबको बहुत पसंद आने वाली है, मुझे तो पता है। और इसमें मैंने थोड़ा सा पोहा और मूंगफली भी भून ली थी अलग पैन में क्रिस्पी होने तक। और ये देखिए बहुत अच्छे से मेरा भुन गया था। फिर उसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा काला नमक। ज़्यादा इसमें कुछ मसाले जाने वाले नहीं हैं, ज़्यादा ताम झाम हम कुछ नहीं डालेंगे, बिल्कुल सिंपल सा नाश्ता बनने वाला और टेस्टी बहुत होने वाला है। बिल्कुल जैसे हम लोग बाहर जाके खाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही होने वाला है। और नमक डाल के बिल्कुल अच्छे से मिला दिया, थोड़ा सा डाल दिया है चाट मसाला, इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और गैस हम धीमी आंच पे ही रखेंगे जब इन इन मटर को हम भूनेंगे तब। ये देखिए चलिए प्लेट लगा लेते हैं। और वाकई में कोई मसाला विशेष नहीं पड़ा था, लेकिन तब भी स्वाद बहुत अच्छा था। एक प्लेट में मैंने पोहा और मूंगफली प्याज मिला के मिक्स कर लिया है। एक में मैंने बिल्कुल सिंपल रखा है क्योंकि मुझे तो ऐसे ही खाना था सिंपल मटर, क्योंकि ऐसे ही मुझे बहुत पसंद आती है। ऐसे ना बाहर ठेले पे जाके मिलती है, बाहर जाके ही खाने को मिलता है। तो मैंने सोचा क्यों ना घर पे एक बार ज़रूर से ट्राई किया जाए। और मतलब बहुत जल्दी झटपट बन जाता है, बहुत टेस्टी भी होता है और भूख का तो मतलब बहुत अच्छे से इंतज़ाम हो जाता है। अगर आप इस तरह से खाते हैं तो भूख भी जाती है। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के।